नमस्कार, आज दो खबरें, एक महाराष्ट्र से और दूसरी खबर है पश्चिम बंगाल से। तो पहले महाराष्ट्र की खबर की बात करते हैं। हल, हलचल वहाँ आजकल ज़्यादा है। महाराष्ट्र में वंचित विकास आघाड़ी है एक पार्टी प्रकाश अंबेडकर की, आपको मालूम होगा। उसका हाल ही में उद्धव की शिवसेना वाला जो फैक्शन है उससे एक गठबंधन हुआ है, ख़ासतौर से मुंबई महानगर पालिका के चुनाव को ध्यान में रखते हुए, जहां उनका असर है दलित वोटों पर। प्रकाश अंबेडकर ने घोषणा की है, ये बयान दिया है कि अगले पंद्रह दिनों में महाराष्ट्र में राजनीतिक बम विस्फोट होने वाला है। तो अब वो कह रहे थे तो ये ये माना जा रहा था कि शायद महाराष्ट्र विकास आघाड़ी में कुछ परिवर्तन होने जा रहा है, कुछ बदलाव होने जा रहा है, बात यहीं तक सीमित रहेगी। लेकिन बात इससे आगे जाती हुई दिख रही है, क्योंकि शरद पवार की बेटी और सांसद सुप्रिया सुले, उन्हों उनका कहना है कि अगले पंद्रह दिनों में महाराष्ट्र और दिल्ली दोनों जगह राजनीतिक बम विस्फोट होने वाला है। तो इसका मतलब कुछ पॉलिटिकल अलाइनमेंट बदलने वाला है। बम विस्फोट राजनीति में तो इसी तरह का होता है कि जो आज साथ हैं वो बिछड़ जाएंगे, जो बिछड़े हुए थे वो मिल जाएंगे, कुछ इस तरह का होगा। तो एक तो अजीत पवार को लेकर चल रहा है, कहा जा रहा है कि उनके 40 विधायक उनके साथ जाने को तैयार हैं, हालांकि ये ये संख्या जो है तेरह से लेकर चालीस तक की है। अजीत पवार इसका पूरी तरह से खंडन कर चुके हैं, शरद पवार खंडन कर चुके हैं। हालांकि शरद पवार उद्धव ठाकरे से कह चुके हैं कि उनके कुछ विधायक जो है वो बीजेपी के साथ जाना चाहते हैं और उनको वो रोक नहीं पाएंगे। एक बात। दूसरी बात, लेकिन ये बात चल ही रही थी कि इसमें संजय शिरो संजय हैं एक प्रवक्ता, उद्धव उद्धव नहीं, इनके एकनाथ शिंदे के गुट के, उनका बयान आया है। उनका बयान जो है वो आग में घी डालने जैसा है। उन्होंने कहा कि अगर अजीत पवार अकेले आते हैं तो उनका स्वागत है, लेकिन अगर अजीत पवार अपने साथियों को लेकर यानी विधायकों का पूरा गुट लेकर आते हैं तो फिर हम सरकार में नहीं रहेंगे, हम सरकार से बाहर चले जाएंगे, क्योंकि इन्हीं लोगों के कारण हम सरकार से बाहर गए थे। उस समय महाराष्ट्र विकास आघाड़ी में शिवसेना से अलग हुए थे। उद्धव ठाकरे को हम मनाते रहे, माने नहीं कि हम एनसीपी और कांग्रेस के साथ नहीं जाना चाहते। अगर फिर से एनसीपी का वही धड़ा जो है आ जाता है सरकार में तो हम सरकार से बाहर चले जाएंगे। अब ये तो बड़ी मुश्किल है बीजेपी के लिए, ख़ास तौर से वो चाहती है कि अजीत पवार आ जाएं। जो एकनाथ शिंदे का गुट है वो भी चाहता है कि अजीत पवार आ जाएं, लेकिन अपने समर्थकों के बिना, यानी समर्थक विधायकों के बिना, कि इतनी बड़ी संख्या में आ जाएंगे तो फिर दिक्कत होगी। और शिंदे गुट का कहना है कि ये जो चर्चा चल रही है कि शरद अजीत पवार डरे हुए हैं इस बात से, ईडी का केस है और दूसरे इस तरह के मामले हैं उनके साथियों के, बोले ये कोई कारण नहीं है। उनकी सारी चिंता है अपने बेटे पार्थ पवार की पॉलिटिकल पॉलिटिकली उसको इस्टेब्लिश करने की। 2019 के चुनाव में वो हार गए थे लोकसभा का चुनाव, मावल से लड़े थे और हार गए थे। वो एक तरह से पवार परिवार का गढ़ माना जाता है, वहाँ से हार गए थे, इसलिए और चिंता की बात। उन, तो उनका कहना है कि वो उसके पॉलिटिकल करियर को संवारने के लिए जो है वो बीजेपी के साथ आना चाहते हैं। उनको लगता है कि यहाँ आने पर सब ठीक हो जाएगा। दूसरा, अजीत पवार को फ्री हैंड नहीं मिल रहा है एनसीपी में, इस बात से परेशान है। बहुत लंबा समय हो गया शरद पवार की छत्रछाया में काम करते हुए, अब वो उससे मुक्त होना चाहते हैं। शरद पवार जिस तरह से उद्धव ठाकरे से उन्होंने बात की, उससे लगता है कि अब चीज़ें उनकी पकड़ में उस तरह से नहीं है जैसे पहले थी। तो एक तो ये मा, मामला महाराष्ट्र का हो गया, लेकिन जो सुप्रिया सुले दिल्ली की बात कर रही हैं वो समझना थोड़ा मुश्किल है। अगर अंदाज़ा लगाएं, शरद पवार पिछले दिनों में जिस तरह से बयान उन्होंने बदला, स्टैंड बदला है, राहुल गांधी का, कांग्रेस पार्टी का और विपक्ष की 16-17 पार्टियों का जो अडानी का मुद्दा था उसकी उन्होंने हवा निकाल दी। जो उन्होंने बयान दिया कि अडानी को टारगेट किया जा रहा है, गलत कहा जा रहा है और जेपीसी की मांग नहीं होनी चाहिए, जेपीसी का गठन नहीं होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की जो कमेटी है छः सदस्यीय उसी की जांच होनी चाहिए, ये सब कह के और उसके अलावा बहुत कुछ उन्होंने सरकार के समर्थन में कहा। अजीत पवार ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को लेकर जो है सर बीजेपी का समर्थन किया, या जो स्टैंड है उनका कि जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स में कोई गड़बड़ी नहीं है, कांग्रेस और दूसरे दलों की जो कि ये राय है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से चुनाव ना हो वो ठीक नहीं है, इस तरह की बातें कहीं तो क्या शरद पवार बीजेपी के साथ आने वाले हैं? हालांकि वो सरासर मना कर रहे हैं। या विपक्ष में कोई बड़ी टूट होने वाली है? बम विस्फोट की बात, जिस तरह से राजनीतिक बम विस्फोट की बात सुप्रिया सुले भी कर रही हैं और, और प्रकाश अंबेडकर भी कर रहे हैं, दोनों महाराष्ट्र की और महाराष्ट्र की तो केवल प्रकाश अंबेडकर और कर रहे हैं, लेकिन सुप्रिया सुले दोनों जगह की बात कर रही हैं। तो ऐसे में क्या होने वाला है ये केवल अंदाज़ा लगाया जा सकता है और इसका, इसका मतलब है कि कुछ पॉलिटिकल रीअलाइनमेंट होने वाला है जो अभी तक संभव नहीं लग रहा था। तो इस, इस दिशा में जो है चीज़ें बढ़ती हुई दिखाई देंगी तो उस समय होंगी जब कर्नाटक का चुनाव प्रचार अपने पीक पर होगा। क्या उस समय होगा? तो बीजेपी के निश्चित रूप से उसके लिए तैयारी होगी। दूसरी खबर है पश्चिम बंगाल से, मुकुल राय, आपको याद होगा टीएमसी से निकलकर 2017 में आए थे बीजेपी में और फिर 2021 में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़े, जीत गए। जीतने के बाद वो फिर निकलकर चले गए टीएमसी में वापस और उनके बेटे भी चले गए, दोनों चले गए। तो उस, उसके बाद से जो है वो ये उस समय ये माना जा रहा था कि उनके बेटे के खिलाफ बहुत ज़्यादा केस जो है रजिस्टर हो जाएंगे, ममता बनर्जी परेशान करेंगी, उससे बचने के लिए वो गए।
अब वो चुपचाप कोलकाता से दिल्ली आ गए और कह रहे हैं कि मैं बीजेपी का अभी भी एमएलए हूँ, बीजेपी के, का सदस्य बना हुआ हूँ, इसलिए मैं बीजेपी में वापस आना चाहता हूँ, अब मैं तृणमूल के साथ नहीं रहना चाहता। उनके बेटे का कहना है कि उनकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, वो डिमेंशिया से पीड़ित हैं, वो अल्जाइमर से पीड़ित हैं, इसलिए जो है उनको अल्जाइमर नहीं पार्किंसन शायद कहा। उन्होंने कहा कि उनकी तबीयत ख़राब है, उनको परेशान नहीं किया जाना चाहिए। शुभेंदु अधिकारी जो विपक्ष के नेता हैं पश्चिम बंगाल विधानसभा में, उनका कहना है कि हम रिजेक्टेड नेताओं को लेंगे ही नहीं। उन्होंने कहा मुकुल राय की कोई ज़रूरत नहीं है हमको और उनको फिर से वापस लेंगे नहीं। जो नेता 2021 के विधानसभा चुनाव के समय के बाद जब भाजपा के कार्यकर्ताओं पर हमले हो रहे थे, उनके खिलाफ हिंसा हो रही थी, उस समय छोड़कर चले गए पार्टी, वो बीजेपी के नहीं हो सकते। तो अब मुकुल रॉय का क्या होगा? वो आना चाहते हैं, वो अपने बेटे के लिए भी कह रहे हैं कि तुम भी चले आओ तो बीजेपी में तो ज़्यादा अच्छा है, तुम्हारा भविष्य ज़्यादा सुरक्षित है, लेकिन बेटा सुनने को तैयार नहीं है। तो ये ये कुछ इंटरनल टीएमसी का मामला लग रहा है। वहाँ मुकुल राय की पूछ बंद हो गई, शायद उनकी उनका स्वास्थ्य ठीक ना होने के कारण या किसी और भी कारण से हो सकता है। तो महाराष्ट्र की राजनीति में, पश्चिम बंगाल की राजनीति में दोनों जगह कुछ बद, बदलाव, कुछ छोटा कुछ बड़ा नज़र आ रहा है। लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर क्या होगा ये एक पहेली है जो सुप्रिया सुले सुले ने इसके बारे में कोई संकेत दिया नहीं है। तो पंद्रह दिन बहुत ज़्यादा नहीं होता है, इंतज़ार कर लेते हैं। तो आज के अंक में इतना ही, नमस्कार।